लड़की को कहाँ पर चुंबन करने से वह ज्यादा उत्साहित होती है? यह तो व्यक्तिगत पसंद और परिस्थिति पर निर्भर करेगा कि कहाँ चुंबन करने से लड़की ज्यादा उत्साहित होगी। कुछ सामान्य बातें जो ध्यान में रखने के लायक हैं। बाहों और कंधों पर चुंबन लेने और पहने हुए कपड़े को ध्यान में रखकर इससे उत्तेजना बढ़ सकती है। गर्दन का हिस्सा गर्दन के नीचे चुंबन महसूस होने वाला होता है। इसका असर बहुत ज्यादा होता है। कानों के पीछे कानों के पीछे नरम चुंबन डालना भी बहुत रोमांटिक और उत्तेजक होता है। हाथों पर हाथों पर चुंबन देना उत्तेजना बढ़ा सकता है। नसों पर नसों को चूमना भी एरोजेनिक अनुभव बढ़ा सकता है। यह सब व्यक्तिगत रूप से परखना होगा कि क्या उसकी पसंद है और कहाँ से ज्यादा उत्साहित हो जाती है। धीरे धीरे उसकी प्रतिक्रिया को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ना चाहिए। एक बहुत ही व्यक्तिगत विषय है और इसका जवाब हर व्यक्ति के लिए अलग हो सकता है। लड़कियों की पसंद और प्राथमिकताएं भिन्न भिन्न हो सकती हैं, लेकिन विस्तृत रूप से बात करने के लिए लड़कियों को चुंबन करने के लिए वह स्थान अधिकतर स्थानों में उन्हें संतुष्टि और उत्साह देता है, जहां वे अपने साथी के साथ एक खुले और आरामदायक माहौल में हो सकती हैं। यह जगह उनके व्यक्तिगत वर्तनी और साथी के साथ संबंधों पर भी निर्भर करता है। इसलिए मेरा सुझाव है कि आप अपनी पार्टनर को उनकी सीमाओं और आवश्यकताओं के बारे में पूछें और उनकी मानसिक और शारीरिक संतुष्टि को ध्यान में रखते हुए उनकी सहमति के बिना किसी भी स्थान पर चुंबन करने से बचें।